India.
जी हां, सियासत में ऐसा भी होता है। एक बेहद दिलचस्प घटनाक्रम Chandigarh में देखने को मिला। दरअसल कहानी सियासत की है। यहां Chandigarh में 30 जनवरी को हुए थे मेयर के चुनाव और इस मेयर के चुनाव में खास बात यह थी कि लोकसभा चुनाव से पहले ही एक तरह का लिटमस टेस्ट इंडी गठबंधन का यहां था, क्योंकि आम आदमी पार्टी और कांग्रेस ने मिलकर यहां चुनाव लड़ा और ऐसे में बीजेपी के यहां 14 पार्षद चुनाव जीते, आम आदमी पार्टी के 13 पार्षद चुनाव जीते, कांग्रेस के 7 पार्षद जीत पाए, अकाली दल का एक पार्षद और कानून के मुताबिक Chandigarh के सांसद को मेयर के चुनाव में वोट करने का अधिकार है। ऐसे में 30 जनवरी को जब मेयर के चुनाव हुए तो बेहद आश्चर्यजनक तरीके से सियासी घटनाक्रम आगे बढ़ा और बीजेपी का पार्षद यहां चुनाव जीत गया और मेयर बने मनोज सोनकर। लेकिन बीजेपी के विरोधी यानी कांग्रेस पार्टी और आम आदमी पार्टी ने आरोप लगाया कि एक धांधली के तहत बीजेपी यहां पर चुनाव जीती है। दरअसल हुआ यूं कि जो रिटर्निंग ऑफिसर थे यानी पीठासीन अधिकारी अनिल मसीह, उन्होंने 8 मत इनवैलिड पाए आम आदमी पार्टी और कांग्रेस के पक्ष में पड़े वोटों में से, और इसीलिए इंडी गठबंधन बहुमत से काफी पीछे रह गई और ऐसे में बीजेपी का उम्मीदवार चुनाव जीत गया। विवाद आगे बढ़ा, मामला सुप्रीम कोर्ट तक पहुंचा और इससे पहले कि सुप्रीम कोर्ट इस पूरे मामले पर सुनवाई करती, दिलचस्प सियासी घटनाक्रम आगे बढ़ा। लेकिन हम आपको यह भी बताएं कि जैसे ही यह मामला सुप्रीम कोर्ट में पहुंचा तो आश्चर्य सुप्रीम कोर्ट को हुआ। उन्होंने तल्ख टिप्पणी भी की कि आखिर ऐसा कैसे हो गया। अगली सुनवाई की तारीख तय की गई 19 फरवरी। लेकिन इससे पहले कि सुप्रीम कोर्ट में दोनों ही पक्ष अपने अपने दलील देते, पहले एक रात को ही एक बड़ा सियासी घटनाक्रम बदला। मेयर ने अपने पद से इस्तीफा दे दिया और इसके बाद आम आदमी पार्टी के 3 पार्षद नेहा, पूनम और गुरचरण बीजेपी में शामिल हो गए। अब गौर करने वाली बात यह है कि Chandigarh के मेयर चुनाव में बीजेपी के नेता विनोद तावड़े प्रभारी थे और इसके पहले भी बीजेपी की ओर से वो इसी तरह से संकट मोचक की भूमिका निभाते रहे हैं। अब ऐसे में जबकि आम आदमी पार्टी के 3 पार्षद बीजेपी में शामिल हो चुके हैं, उससे पहले यह आंकड़ा पूरी तरीके से बदल गया। मेयर ने अपने पद से इस्तीफा दे दिया था और अब नया समीकरण आम आदमी पार्टी और कांग्रेस को पीछे रखता है और बीजेपी के पास आंकड़ा मजबूती से दिखाई देता है, यानी अब एक कंफर्टेबल मेजॉरिटी बीजेपी के पास होगी।
हालांकि पार्षदों ने अपने अपने दावे भी किए कि दरअसल उनसे कुछ वायदे किए गए थे और फिर आम आदमी पार्टी की ओर से वादा खिलाफी हुई। नेहा नाम की पार्षद ने तो यहां तक कहा कि वो तमाम जीते पार्षदों में सबसे ज्यादा पढ़ी लिखी थी और इसीलिए आम आदमी पार्टी की ओर से उनसे यह वायदा किया गया था कि वो अगली मेयर बनेंगी Chandigarh की। ये आम आदमी पार्टी का उनसे किया गया वायदा था, लेकिन इसे तोड़ दिया गया, झुठला दिया गया। कुछ अपनी नाराजगी जाहिर की और फिर दावा यह किया गया कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के नेतृत्व में अब वो काम करने की इच्छा रखते हैं। लेकिन सियासी घटनाक्रम पूरी तरीके से बदला और माना यह जा रहा है कि लोकसभा चुनाव में तमाम विपक्षी दलों को एक कर मोदी सरकार के खिलाफ लड़ने की रणनीति से पहले Chandigarh में यह सियासी समीकरण एक लिटमस टेस्ट की तरह था, जहां इंडी गठबंधन ने मिलकर चुनाव लड़ा बीजेपी के खिलाफ, लेकिन घटनाक्रम कुछ ऐसे आगे बढ़ा कि इस मामले में भी अब आंकड़े विपरीत पड़ गए और बीजेपी अब कंफर्टेबल मेजोरिटी के साथ रहने का दावा करती है। लेकिन ये सियासत में दिलचस्प घटनाक्रम बहुत कम समय में भी देखने को मिल सकता है, जो Chandigarh में देखने को मिला। लेकिन ये एक बड़ा झटका इंडी गठबंधन के लिए माना जा रहा है।